C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। यह अध्याय दो है, एक चर वाले रैखिक समीकरण। पृष्ठ संख्या 25 से लेकर पृष्ठ संख्या 40 तक। पृष्ठ संख्या 25। दो दशमलव एक भूमिका। पिछली कक्षाओं में आपने अनेक बीजीय व्यंजकों और समीकरणों के बारे में जानकारी प्राप्त की है। ऐसे व्यंजक जो हमने समझे, उनके कुछ उदाहरण हैं। पाँच एक्स, दो एक्स घटा तीन, तीन एक्स जमा वाई, दो एक्स वाई जमा पाँच, एक्स वाई जेड जमा एक्स जमा वाई जमा जेड, एक्स वर्ग जमा एक, वाई जमा वाई वर्ग। समीकरणों के कुछ उदाहरण हैं। पाँच एक्स बराबर है पच्चीस, दो एक्स घटा तीन बराबर है नौ, दो वाई जमा पाँच बटा दो बराबर है सैंतीस बटा दो, छह जेड जमा दस बराबर है घटा दो। आपको याद होगा कि समीकरणों में सदैव समता यानी इक्वल टू का चिन्ह प्रयोग होता है, जो व्यंजकों में नहीं होता। इन व्यंजकों में कुछ में एक से अधिक चर प्रयोग हुए हैं। उदाहरण के लिए दो एक्स वाई जमा पाँच में दो चर हैं, तथापि हम अब समीकरण बनाने में केवल एक चर वाले व्यंजक ही प्रयोग करेंगे और जो व्यंजक समीकरण बनाने में लिखे जाएंगे वे रैखिक ही होंगे। इससे तात्पर्य है कि व्यंजकों में प्रयोग होने वाले चर की अधिकतम घात एक होगी। कुछ रैखिक व्यंजक हैं दो एक्स, दो एक्स जमा एक, तीन वाई घटा सात, बारह घटा पाँच जेड, पाँच बटा चार कोष्ठक में एक्स घटा चार जमा दस। ये रैखिक व्यंजक नहीं हैं। एक्स वर्ग जमा एक, वाई जमा वाई वर्ग, एक जमा जेड जमा जेड वर्ग जमा जेड घन। ध्यान दीजिए, चर की अधिकतम घात एक से अधिक है।
अब हम समीकरणों में केवल एक चर वाले व्यंजकों का ही प्रयोग करेंगे। ऐसे समीकरण एक चर वाले रैखिक समीकरण कहलाते हैं। पिछली कक्षाओं में जिन सरल समीकरणों को आपने हल करना सीखा, वे इसी प्रकार के थे। आइए जो हम जानते हैं उसे संक्षिप्त में दोहरा लें। ए, एक बीजीय समीकरण में चरों का प्रयोग करते हुए एक समता होती है। इसमें एक समता का चिन्ह होता है। इस समता के बाईं ओर वाला व्यंजक बायां पक्ष यानी LHS और दाईं ओर वाला व्यंजक दायां पक्ष यानी RHS कहलाता है। यहाँ पर एक उदाहरण दिया गया है। दो एक्स घटा तीन बराबर है सात। दो एक्स चर है, बीच में समता का चिन्ह है, सात समीकरण है। दो एक्स घटा तीन बायां पक्ष है, सात दायां पक्ष है। पृष्ठ संख्या 26। बी, एक समीकरण में बाएँ पक्ष में व्यंजक का मान दाएँ पक्ष में व्यंजक के मान के बराबर होता है। ऐसा चर के कुछ मानों के लिए ही संभव होता है और चर के ऐसे मानों को ही चर के हल कहते हैं। सी, किसी समीकरण का हल कैसे ज्ञात करें? हम मानते हैं कि समीकरण के दोनों पक्ष तुला के पलड़ों की तरह संतुलन में हैं। अतः हम समीकरण के दोनों पक्षों पर एक जैसी ही गणितीय संक्रियाएँ करते हैं, जिससे समीकरण का संतुलन बना रहे, बिगड़े नहीं, लेकिन समीकरण सरल, अधिक सरल होता जाए। इस प्रकार कुछ चरणों के बाद समीकरण का हल प्राप्त हो जाता है। दो एक्स घटा तीन बराबर है सात। इस समीकरण का हल है x बराबर है पाँच, क्योंकि x बराबर है पाँच होने पर बाएँ पक्ष का मान होगा दो गुणा पाँच घटा तीन बराबर है सात, जो दाएँ पक्ष का मान है, लेकिन x बराबर है दस इसका हल नहीं है, क्योंकि x बराबर है दस होने पर बाएँ पक्ष का मान होगा दो गुणा दस घटा तीन बराबर है सत्रह, जो दाएँ पक्ष के बराबर नहीं है। दो दशमलव दो समीकरणों को हल करना जिनके एक पक्ष में रैखिक व्यंजक तथा दूसरे में केवल संख्या हो।
कुछ उदाहरण लेकर समीकरणों को हल करने की विधि फिर ध्यान में लाते हैं। हलों पर ध्यान दीजिए। हल के रूप में कोई भी परिमेय संख्या प्राप्त हो सकती है। उदाहरण एक, हल ज्ञात कीजिए दो एक्स घटा तीन बराबर है सात। हल चरण एक, दोनों पक्षों में तीन जोड़ने पर दो एक्स घटा तीन जमा तीन बराबर है सात जमा तीन, संतुलन नहीं बिगड़ा, या दो एक्स बराबर है दस। चरण दो, दोनों पक्षों को दो से भाग करने पर दो एक्स बटा दो बराबर है दस बटा दो या x बराबर है पाँच, अपेक्षित हल। उदाहरण दो, हल कीजिए दो वाई जमा नौ बराबर है चार। हल नौ का दाएँ पक्ष में पक्षांतरण करने पर दो वाई बराबर है चार घटा नौ या दो वाई बराबर है घटा पाँच। दोनों पक्षों को दो से भाग करने पर y बराबर है घटा पाँच बटा दो, जो कि हल है। पृष्ठ संख्या सत्ताईस, हल की जाँच। बायां पक्ष बराबर है दो, कोष्ठक में घटा पाँच बटा दो जमा नौ बराबर है घटा पाँच जमा नौ बराबर है चार बराबर है दायां पक्ष, जैसा चाहिए। क्या आपने ध्यान दिया कि संख्या घटा पाँच बटा दो एक परिमेय संख्या है? सातवीं कक्षा में जो समीकरण हल किए गए उनके हल ऐसी संख्याएँ नहीं थीं। उदाहरण तीन, हल कीजिए x बटा तीन जमा पाँच बटा दो बराबर है घटा तीन बटा दो। हल पाँच बटा दो को दाएँ पक्ष में पक्षांतरण करने पर x बटा तीन बराबर है घटा तीन बटा दो घटा पाँच बटा दो बराबर है घटा आठ बटा दो या x बटा तीन बराबर है घटा चार। दोनों पक्षों को तीन से गुणा करने पर x बराबर है घटा चार गुणा तीन या x बराबर है घटा बारह जो कि हल है। जांच बायां पक्ष बराबर है घटा बारह बटा तीन जमा पाँच बटा दो बराबर है घटा चार जमा पाँच बटा दो बराबर है घटा आठ जमा पाँच बटा दो बराबर है घटा तीन बटा दो बराबर है दायां पक्ष, जैसा चाहिए।
ध्यान दीजिए कि समीकरण में चर का गुणांक आवश्यक नहीं कि सदैव एक पूर्णांक ही हो। उदाहरण चार, हल कीजिए पंद्रह बटा चार घटा सात एक्स बराबर है नौ। हल ज्ञात है पंद्रह बटा चार घटा सात एक्स बराबर है नौ या घटा सात एक्स बराबर है नौ घटा पंद्रह बटा चार। पंद्रह बटा चार दाएँ पक्ष में पक्षांतरण करने पर या घटा सात एक्स बराबर है इक्कीस बटा चार या x बराबर है इक्कीस बटा चार गुणा कोष्ठक में घटा सात, दोनों पक्षों को घटा सात से भाग करने पर या x बराबर है घटा तीन गुणा सात बटा चार गुणा सात या x बराबर है घटा तीन बटा चार। अपेक्षित हल। जांच, बायां पक्ष बराबर है पंद्रह बटा चार घटा सात, कोष्ठक में घटा तीन बटा चार बराबर है पंद्रह बटा चार जमा इक्कीस बटा चार बराबर है छत्तीस बटा चार बराबर है नौ बराबर है दायां पक्ष जैसा चाहिए। प्रश्नावली दो दशमलव एक। निम्न समीकरणों को हल कीजिए। एक, x घटा दो बराबर है सात, दो y जमा तीन बराबर है दस, तीन छः बराबर है z जमा दो, चार तीन बटा सात जमा x बराबर है सत्रह बटा सात, पाँच छः एक्स बराबर है बारह, छः टी बटा पाँच बराबर है दस। पृष्ठ संख्या अट्ठाईस। सात, दो एक्स बटा तीन बराबर है अट्ठारह, आठ, एक दशमलव छः बराबर है y बटा एक दशमलव पाँच, नौ, सात एक्स घटा नौ बराबर है सोलह, दस, चौदह वाई घटा आठ बराबर है तेरह, ग्यारह, सत्रह जमा छः पी बराबर है नौ, बारह, एक्स बटा तीन जमा एक बराबर है सात बटा पंद्रह। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.